हाँ बढ़िया काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और हम तो ईश्वर से यही प्रार्थना दुआ करते हैं कि भाई हमें Modi चाहिए लाइफ टाइम के लिए।
Modi चाहिए लाइफ टाइम के लिए अच्छा अच्छा।
हाँ जी जी।
बहुत लोगों का देवबंद शहर के अंदर अक्सर अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट मुस्लिमों का घर बने हैं। जी।
अच्छा ये प्रधानमंत्री आवास योजना के अच्छा और एक इससे बताइएगा ये जो जल से नल योजना चल रही है इस आपके क्षेत्र में?
प्रधानमंत्री आवास से। जी। जी वो भी चल रही है।
वो भी चल रही है घर घर पानी पहुंचाने
जी। घर घर पानी पहुंच रहा है।
जो है देवबंद जो है छात्र ये बिल्कुल ऐसा है कि जब इसको कोई नुकसान आज तक भाजपा सरकार ने नहीं दिया। और इसीलिए जो है मुस्लिम समाज जो है भाजपा को गुण गा रहे हैं। अच्छा ही और इंशाअल्लाह आने वाले 2024 में देखेंगे हम कि भाजपा ही सरकार रहेगी।
तो yogi जी पे जो एक आरोप लगाया जाता है कि ये बुलडोजर का डर दिखाते हैं लोगों को उत्तर प्रदेश के अंदर लोग बुलडोजर से डर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर।
डर तो रहे ना जो गलत काम कर रहे हैं। भैया आप सही काम करो आपको किसका डर होगा? डर तो उसे होगा जो गलत काम कर रहा है और गलत काम जो भी करेगा चाहे वो मुस्लिम हो हिंदू हो, कोई नहीं बख्शा जाएगा।
हम्म। ये Congres वाले जो कुछ और विपक्ष के जो नेता लोग हैं कुछ आरोप लगाते हैं कि ये सरकार सिर्फ़ हिंदू मुसलमान की रोटियाँ सेकती है और इसके दम पे चुनाव जीतती है।
कितने आए कितने चले गए जी।
हम्म।
इंशाअल्लाह आएगी भाजपा ही।
हम्म।
2014 से अब तक काम किया सरकार ने बहुत बेहतरीन काम किया है।
बेहतरीन काम किया है।
बहुत ज़बरदस्त काम चल रहा है। किसी तरीके की किसी को कोई परेशानी नहीं ना हिंदू समाज को ना मुस्लिम समाज को। हर चीज़ पे हर एतबार से काम चल रहा है।
कौन कौन से अच्छे लगे जो ऐसे काम ऐसे चीज़ें जो आपको लगा कि हाँ ये जनता के फेवर में हुई है जनता के लिए की गई है सरकार।
गरीबों के लिए है अनाज वगैरह सब राशन मिलता है। बहुत से ऐसे हैं किसी के पास कुछ नहीं है लेकिन सरकार दे रही है तो उनका घर चल रहा है। रोड का मसला ले लीजिए लाइट का पानी का और आपका ये हर एतबार से है मतलब कोई ऐसी इसमें कोई रुकावट नहीं है। सुरक्षा का है सब बहुत बेहतरीन है ज़बरदस्त।
मतलब नौ सालों में जो है ये आपने बताया पानी का रोड का और इन सब का ये सुधार हुआ इन चीज़ों में उससे पहले के सरकार के मुकाबले।
जी उनसे पहले सरकार के मुकाबले पे बहुत सुधार हुआ है।
सुधार हुआ है।
जी।
क्या आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम हाजी इरफान साहब।
अच्छा कैसे देखते हैं पिछले नौ साल के कार्यकाल जो रहा है सरकार का? आ, इस जो अभी प्रेजेंट में अभी Modi जी हमारे प्रधानमंत्री हैं उनका जो कार्यकाल है नौ साल का उसको कैसे देखते हैं?
बहुत अच्छा रहा जी बहुत अच्छा रहा हाँ बिल्कुल हाँ जी।
अच्छा। क्या क्या काम लगता है आपको कि ये अच्छे काम हुए हैं और आगे क्या आप लोगों की एक्सपेक्टेशन से आगे क्या आप लोगों की उम्मीदें हैं इस सरकार से?
जो 2019 में हुआ था Election इंशाअल्लाह 2024 में जीत कर रहेंगे और उनसे हमें बहुत बड़ी वो मिली कि एक तो गुंडागर्दी जो है सब ख़त्म हो चुकी है और दूसरी बात ये कि रोड हमने आज तक ऐसे नहीं देखे थे रोड ऐसे बेहतरीन बनवा दिए और गरीबों का बड़ा वो कर दिया कि हर उसमें राशन मिल रहा है उनको कोई किसी किस्म की दिक्कत नहीं है। गरीबों को मकान बनवा दिए गए हैं टॉयलेट बनवा दिए गए हैं। अच्छा ही उनका तो बहुत बड़ा वो कर दिया है उन्होंने।
सर आप पे आऊँगा। सबसे बड़ा मुद्दा जो हम ग्रामीण क्षेत्रों में जाते हैं और ऐसे जो जो दिल्ली और इन सब इलाकों से बाहर के जो क्षेत्र हैं, जो शहरों के बाहर के क्षेत्र हैं, उनमें सबसे बड़ा मुद्दा होता है शौचालय का जो बोल रहे हैं और आवास का।
आवास के योजना में कैसे लगता है कितना बदलाव आया है नौ सालों में कि जो लोगों को आवास जो गरीब लोग या गरीब तबके से आते हैं उनको आवास बनाने में किस तरह की मदद करी है? इस पे बताइए थोड़ा।
अब तक नब्बे परसेंट आवास जो है मिल चुके लोगों को।
अच्छा।
जी।
हम्म।
और जहाँ जहाँ शौचालय नहीं थे वो गांव हो या शहर हो, शहरों में भी बनाए हैं सरकार ने, गांव में भी बनाए हैं, बहुत अच्छा हो रहा माशा।
हम्म। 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 ये आवास को लेके जो कुछ बोलते हैं कि थोड़ा सा आ, पैसों का आने में दिक्कत होती है या थोड़ा सा ये होता है कि हाँ ये इस, इस समाज से है तो इसको कम तवज्जो दी जाती है, वो दूसरे समाज से तो उसको ज़्यादा तवज्जो दी जाती है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ।
अब देखिए फॉर्मेलिटी पूरी करने में वक्त तो लगता ही है। अगर उसको है कुछ लोग सोचें कि भाई देर हो रही है ना, ऐसा होता है, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत लोगों का देवबंद शहर के अंदर अक्सर अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट मुस्लिमों का घर बने हैं।
ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
अच्छा, ये प्रधानमंत्री आवास योजना के अच्छा, और एक इससे बताइएगा, ये जो जल से नल योजना चल रही है इस आपके क्षेत्र में?
प्रधानमंत्री आवास से। जी। जी, वो भी चल रही है।
वो भी चल रही है, घर घर पानी पहुंचाने के लिए।
जी। घर घर पानी पहुंच रहा है।
अच्छा, आप बताइए सर, कैसे देखते हैं, हम गांव के क्षेत्रों की बात करेंगे, क्या बदलाव हुआ है नौ साल में, मूलचूल क्या बदलाव हुआ है नौ साल में आपके क्षेत्र में?
जी।
देखो, एक तो गांव गली की सब सड़क साफ सुथरी है और जी साफ सफाई बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म।
दूसरा है जो पानी के बता रहे आप, ये भी हर गांव में चल रहा है।
हाँ। चल रहा है।
जी।
हम्म।
और मैं तो क्या ये कहना चाहता हूँ कि सन 1980 से अब तक हमने ऐसी सरकार नहीं देखी थी, हम भी गफलत में थे।
हम्म। हम्म।
अब हमें पता लग रहा कि सरकार किस तरीके से काम करती है, किस तरीके से नहीं।
हम्म।
नहीं तो दूसरी सरकार होती योजना हमें पता भी नहीं लगा था, बीच में खा लेते दलाल।
हम्म।
अब घर घर योजना पहुँच रही, सारे काम ऑनलाइन हो रहे, किसी का कोई रोल नहीं इसमें।
हम्म। हम्म। आपने ऑनलाइन की बात करी सर, ये जो डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र डीबीटी बोलते हैं जिसको, इससे लगा है इम्पैक्ट पड़ा है लोगों की ज़िंदगी में? जो पहले पैसे आते थे उनको बीच में से घपला कर लिया जाता था उसमें या कट मनी मांग लेती थी, ये डीबीटी में डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र जो हो रहा है, जो लाभार्थी है उनके अकाउंट में पैसे आ जा रहे हैं।
जी, ये बहुत अच्छा हो रहा है, डायरेक्ट मिल रहे हैं लोगों को।
हाँ। हम्म।
और पहले इससे पहले था जैसे अभी भाई साहब ने बोला तो बीच में से जो है दलाल लोग जो है पता भी नहीं चलता था।
हाँ। हाँ। पैसे आए और खा
जी।
हाँ जी हाँ।
गया कोई और।
सब।
हाँ, क्या बता रहे कैसा था पहले?
पहले ऐसा था जी, सन 1980 की बात बतला रहा मैं।
हाँ।
मेरे जो फादर हैं उनकी चप्पल घस गई थी जी, चक्कर काट तो काट तो बैंक की कुल सात हज़ार रुपये का लोन था उस टाइम पर।
हाँ। अच्छा।
और अब तो ऐसा काम कर रखा सरकार ने कि कहीं जाने की जरूरत नहीं, सिर्फ गुंठा दो और अपना काम करके अपने घर आओ, कोई दिक्कत नहीं।
पैसा आएगा आपको मोबाइल में मैसेज आ जाता है, पैसा आ चुका है।
मैसेज आ जाता है जी, तुरंत मैसेज आता है एकदम।
पैसा आ चुका है।
हाँ जी, इतना अच्छा काम करा सरकार ने, तो हम तो फैन हो गए जिसके।
अच्छा। बिचौलियों की बिल्कुल ही जो एक बिचौलियों का रोल था वो खत्म ही कर दिया।
ख़त्म हो गया जी, बिल्कुल ख़त्म हो गया।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात तो है, आप रात को कहीं भी निकल जाओ, कोई डर भाव नहीं है किसी का, बिल्कुल बेधड़क इस सरकार में सेफ है हर आदमी।
हम्म। हम्म। सर ये एक थोड़ा सा बोलते हैं कि Modi सरकार जो है नौ सालों में, उसमें थोड़ा सा ये है कि जो मुस्लिम समाज के लोग आते हैं उनकी सुरक्षा को लेकर सवाल उठाया जाता है कि वो सुरक्षित नहीं है देश के अंदर, इस पे क्या बोलेंगे?
ऐसा कुछ नहीं, बिल्कुल सही है जी, बिल्कुल ठीक है जी।
हम्म।
ये देखो पाँचों उंगली एक साथ तो नहीं है। अच्छा कोई कैसा कोई कैसा, लेकिन हम जो है देवबंद जो है छात्र, ये बिल्कुल ऐसा है कि जब इसको कोई नुकसान आज तक भाजपा सरकार ने नहीं दिया। और इसीलिए जो है मुस्लिम समाज जो है भाजपा को गुण गा रहे हैं। अच्छा और इंशाअल्लाह आने वाले 2024 में देखेंगे हम कि भाजपा ही सरकार रहेगी।
हम्म हम्म। ये कांग्रेस वाले जो कुछ और विपक्ष के जो नेता लोग हैं कुछ आरोप लगाते हैं कि ये सरकार सिर्फ़ हिंदू मुसलमान की रोटियाँ सेकती है और इसके दम पे चुनाव जीतती है।
कितने आए कितने चले गए जी।
हम्म।
इंशाअल्लाह आएगी भाजपा ही।
नमस्कार सर क्या नाम है आपका?
हाँ, मुर्तज़ा कुरैशी।
कैसे देखते हैं सर नौ सालों का काम के इस सरकार के modi जी के सरकार के नौ सालों का काम को कैसे आकलन करेंगे?
नहीं, बहुत अच्छा काम चल रहा है देखो, अब तो कोई भी किसी तरह का वो नहीं है, बहुत फैसिलिटी मिल रही है लोगों को हर तरह की। जैसे बता
क्या फैसिलिटीज़ क्या आकलन क्या अच्छा काम चल
ये फैसिलिटी यही है, जैसे बता रहे थे कि हमारे भैया की सब काम ऑनलाइन का हो गया है, बहुत अच्छा काम हो गया है। ऑनलाइन से होता है कोई भी बीच में बिचौलिया होता है वो कुछ नहीं कर सकता है, डायरेक्ट हमारा और सरकार का संबंध रहता है। जो भी कष्ट मतलब होता है योजना सीधी उनके खाते में जाती है। ये बहुत अच्छा काम किया है सरकार ने।
हम्म हम्म।
जी।
ये जो आरोप लगाते हैं कि मुस्लिम विरोधी सरकार है केंद्र में जो सरकार बैठी है वो तानाशाही है तानाशाह बैठे हुए हैं और मुस्लिम विरोधी सरकार है।
नहीं नहीं, ये कैसे कह रहे हैं मुस्लिम विरोधी है, तो बहुत गलत बात है। मुस्लिम विरोधी कहाँ है? अब देखिए आप इस बात को आइडिया लगाइए कि जैसे हमारे रक्षाबंधन का त्यौहार आता है, वो हिंदू भाई बहनों का त्यौहार होता है, रक्षाबंधन बोलते हैं, उसके अंदर सभी को फ्री होती है बस सेवा, उसके अंदर मुस्लिम महिला भी होती है, वो कंडक्टर ही नहीं पूछता आपने बुरखा उड़ा मुस्लिम आप नीचे उतरो, उसके लिए फ्री सेवा है। तो सरकार तो बिल्कुल सबके साथ व्यवहार सही कर रही है, ये बात कैसे कह सकते हैं आप? ये तो बात कहने का अधिकार नहीं है। सरकार तो सबके लिए बराबर काम कर रही है, उसमें सरकार ये नहीं कहती कि भाई मुस्लिम है इनका तो त्यौहार ही नहीं है, इन्हें फ्री सेवा क्यों दे बस की, लेकिन ऐसा नहीं है। सरकार मुस्लिम हो या कोई भी हो, महिला है उसके लिए बस फ्री है तो फ्री है, उसके अंदर दोगला व्यापार नहीं किया सरकार ने किसी भी तरह का।
modi जी को लेके क्या बोलेंगे आप? एज ए प्राइम मिनिस्टर एक प्राइम मिनिस्टर के रूप में प्रधानमंत्री के रूप में कैसे लगते हैं modi जी? लगते हैं जो आरोप लगाए जाते हैं कि तानाशाही है तानाशाह टाइप के हैं और थोड़े से मुस्लिम विरोधी है उनकी जो छवि बनाई जाती है मीडिया के अंदर और इसको कैसे बोलेंगे?
देखिए सर, ऐसा तो अभी तो कुछ है नहीं, तो खाम के तो विपक्ष वालों की बात होती है, जो आदमी हर आदमी सोचता है कि वो आदमी गलत है, लेकिन उन्होंने करके दिखा दिया कि वो गलत है ही नहीं है। उन्होंने सबके लिए काम बराबर किया है और बराबर कर रहे हैं कंटिन्यू, उनको तो बुराई कर रहे हैं तो पूरा वर्ल्ड इस टाइम तो हमारे प्रधानमंत्री जी भी बता रहे कि वर्ल्ड के अंदर भी पहले नंबर पर चल रहे हैं लोकप्रियता के अंदर, तो उन पर तो कहना बिल्कुल आरोप लगाने जैसा साबित होगा, ये तो गलत।
अच्छा आपने ये जो रिपोर्ट आई है कल रिपोर्ट आई है कि अभी पूरी दुनिया में सबसे जो आपके लोकप्रिय प्रधानमंत्री के रूप में सबसे ज़्यादा modi जी हैं। आपने ये देखा है?
जी ये देखा, ये बता रहा हूँ कि सब पहले नंबर पे आ रहे हैं, फिर आप ये बात तो गलत है ना, तो लोकप्रिय हैं, बहुत अच्छे हैं, हाँ हाँ बढ़िया काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और हम तो ईश्वर से यही प्रार्थना दुआ करते हैं कि भाई हमें modi चाहिए लाइफ टाइम के लिए।
गलत है। दुनिया में लोकप्रिय modi चाहिए लाइफ टाइम के लिए।
हाँ जी जी।
अच्छा। अच्छा तो ये जो आ, विपक्ष वाले जो पच्चीस पार्टी को एक गठबंधन बना है महागठबंधन और आपके जो इनके आपके इनके नेतृत्व में जो बना है rahul gandhi और nitish kumar के नेतृत्व में लग रहा है इनमें से इस बार 2024 को लेके जो मुस्लिम समाज इनको विश्वास करेगी और इनको वोट देगी?
नहीं, ये तो गलत है। अगर मुस्लिम समाज ऐसा करना चाह रहा है तो वो भी गलत है, क्योंकि जब इन लोगों को हमेशा वोट देता है, इन्होंने किया क्या है? मुस्लिम कुछ भी नहीं किया है सत्तर साल के अंदर, बताइए आप। हम चाहते हैं कि सभी लोग कम से कम अगर चालीस परसेंट भी भाजपा के साथ जुड़ते हैं, फिर देखिए भाजपा कितना आपका फ़ायदा करती है। आपने उन्हें अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट वोट दिया है और पार्टियों को, तो भाजपा को देखो देखो आप चालीस परसेंट, तीस परसेंट ही दे के देखो कितना काम आपके लिए होगा। ये तो गलत सोच है लोगों की, और ऐसा नहीं होगा। मुसलमानों वन रही है, अब सब पढ़े लिखे सब जानते हैं कि ये जो काम कर रहा है उसे सलाम है।
आप झांसे में आने वाले नहीं हैं।
बिल्कुल कोई भी झांसे वाले में आना ही नहीं है, क्योंकि तो नेट का सिस्टम है, सब जानता है उन्होंने काम किया है, इतना काम कर रहे हैं देश के लिए में, और तो सब उन्हीं के साथ रहेंगे, फिर रहना चाहिए उनके साथ। जी।
आपका नाम क्या है सर?
मेरा नाम अब्दुल कादिर गौर है।
कैसे देखते हैं सर ये जो विपक्ष के कुछ लोग बोलते हैं कि इस मुस्लिम समाज और मुस्लिम के जो वोटर्स वोट्स हैं उस पर इनका सरमायाकार बनते हैं और ये बोलते हैं कि हम इनके रक्षा कर सकते हैं, हम इनके अधिकार, और एक जो डर का माहौल दिखाया जाता है, डर दिखाया जाता है मुस्लिमों को।
नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। डर का माहौल तो ठीक है, जो विपक्षी पार्टी उनका अपना काम है वो भी करेंगे, लेकिन ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं है।
हाँ।
सरकार सबके हित में, जो सरकार का अपना एक एजेंडा था, सबका साथ सबका विकास, उसी हिसाब से काम कर रही है। जो सभी योजना है, सभी रास्ते, बिजली, सड़क का फ़ायदा हुआ है, इसमें सभी का फ़ायदा है, हिंदू का भी मुस्लिम का भी।
उसी हिसाब से काम
कोई भी ऐसी स्कीम नहीं है कि जिसमें सिर्फ हिंदुओं का फ़ायदा हो या सिर्फ मुस्लिमों का फ़ायदा हो, वो सबके लिए है।
हम्म सबके लिए।
कानून सबके लिए एक ही है, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसमें फ़ायदा उठाने वाले फ़ायदा उठाते हैं, लेकिन उससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है।
हम्म हम्म
अभी तक तो कुछ नज़र नहीं आया ऐसा, और आगे भी आने वाले चौबीस में भी ये उम्मीद है कि सभी लोग पार्टी के साथ में हैं और सफल बनेगी।
हम्म हम्म यही उम्मीद है। अच्छा।
Modi सरकार ही रहेगी अभी, इसी की ज़रूरत है देश को अभी।
अच्छा, आपका क्या नाम है सर?
मोहम्मद परवेज़।
कैसे देखते हैं आप थोड़ा सा हम जो राज्य की सरकार है, yogi जी की सरकार है आपके राज्य में, कैसा काम कर रहे हैं मुख्यमंत्री जी पिछले जो कार्यकाल था और आपके कार्यकाल में?
ये बिल्कुल सबसे बढ़िया काम हो रहा है जी, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल बढ़िया।
yogi जी का।
देखिए, मैं और कहीं का तो मुझे पता नहीं, लेकिन हमारा जो देवबंद है मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है, इसमें सबसे ज़्यादा मकान मुस्लिमों के बने हैं, शौचालय बने हैं, और आयुष्मान कार्ड से मुस्लिमों को इतना फ़ायदा हुआ कि बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ।
हम्म
सरकार सबके लिए बराबर काम करे, कोई भेदभाव नहीं है, बिल्कुल।
हम्म तो yogi जी पे जो एक आरोप लगाया जाता है कि ये बुलडोजर का डर दिखाते हैं लोगों को उत्तर प्रदेश के अंदर, लोग बुलडोजर से डर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर।
डर तो रहे हैं ना जो गलत काम कर रहे हैं। भैया आप सही काम करो, आपको किसका डर होगा? डर तो उसे होगा जो गलत काम कर रहा है, और गलत काम जो भी करेगा, चाहे वो मुस्लिम हो हिंदू हो, कोई नहीं बख्शा जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल सही काम कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है
चाहे वो विकास दुबे हो चाहे वो अतीक अहमद हो।
जी। कोई भी हो जो गलत काम करेगा, जो माफिया है उन्हें मिट्टी में मिला दिया जाएगा और कुछ नहीं होने का जी।
ठीक है।
गलत काम नहीं बर्दाश्त होगा किसी का भी।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जी जी।
आप बताइए सर क्या नाम है?
मोहम्मद अकरम।
कैसे देखते हैं आपके yogi जी की थोड़ी सरकार की बात करेंगे, आपके जो उत्तर प्रदेश के हैं, क्या लगता है ये जो उनका पिछले कार्यकाल रहा है और ये 2022 से कैसे काम कर रहे हैं?
yogi जी ने तो <clears throat> बहुत अच्छा करा है और जो हमारे modi जी है, इन्होंने भी बहुत अच्छा करा है। सबसे अच्छी बात तो यह है कि जहाँ आज हम खड़े, इस जगह आने के लिए भी सोचना पड़ता था और रात के टाइम।
हम्म। रात के टाइम।
और भाई सबसे बड़ी बात तो यह है कि हिंदू मुस्लिम का फ़र्क तो हमारे नरेंद्र Modi जी ने जब ख़त्म कर दिया था, जब हमारा नया संसद भवन बना और वहाँ हमारे कलाम पाक की नात पढ़ी गई, तिलावत करी गई।
हम्म।
अगर फ़र्क करते तो वहाँ करते।
हाँ।
और ये तो कहने वाले ही होते हैं, कहने लगे भाई ये नरेंद्र Modi ऐसा कर रहा है, yogi ऐसा कर रहा है। भाई हम भी तो मुसलमान हैं, अगर आज हम गलत करेंगे तो हमारी भी गोली लगेगी, हमारे भी घर टूटेंगे, हम किसी को तकलीफ़ देंगे, परेशानी देंगे, जब भी तो हमारी परेशानी आवेगी।
हम्म। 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 हम्म।
और हम किसी को तकलीफ़ नहीं देने, परेशानी है हमारे पे कहाँ जाएगी।
हम्म।
तो इसलिए हम तो इस सरकार में बहुत खुश हैं।
हम्म। हम्म। और ये ये जो बुलडोजर वाली डर वाली बात थी कि मुस्लिमों को बुलडोजर से बुलडोजर से घर गिरा दिया गिरा दिया जाता है उनका उत्तर प्रदेश के अंदर।
और सबसे जी देखो बात सुनो, बुलडोज़र का तो डर उन्हें ही होगा ना कि जैसे भाई साहब ने कहा है, कहने लगे जो गलत करेगा।
जो गलत करेगा।
अब मानने के बात है आप ही हो, आप गलत करने लगो तो सरकार आपके खिलाफ भी एक्शन करेगी।
हम्म हम्म।
मैं गलत हूँ तो मेरे भी, और जब मैं मेरी साथ गलत होगा तो सरकार ही मेरी सपोर्ट बनेगी।
हम्म हम्म।
तो इसलिए हम तो इसमें खुश है, कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ।
अच्छा। हाँ।